हेलो एब्रियोंन वेल्कम बैक टू माई यूटूब चैनल चलिए सबसे पहले हम इस कोशन को देख लेते हैं इस कोशन में हमाँ पास क्या दिया गया है 65 माइनस 30 प्लस 20 डिवाइड बैकी स्टार्ट 8 माइनस 3 और हमें बताना है कि इसका अंसर हमाँ पास कौन से ओप्शन के इकॉल होगा जैसे कि ऑप्शन ए 35 ऑप्शन बी 30 ऑप्शन सी 40 और ऑप्शन टी हमाँ पास 39 जलिस कुशन को स्वल्प करने के लिए मैं आपको 10 सेकंड्स दे देता हूं अगर आप इन 10 सेकंड्स के अंदर अपना अंसर निकाल देते हैं तो आप अपना अंसर हमें को स्वल्प करते हैं इस तरह की को सॉल्प करने के लिए आपको बॉर्ड माउस फॉर्मले का यूज करना होता है जो कि आपको अपनी स्क्रीन पे देख रहा है इस फॉर्मले के अनुसास सबसे पहले हमें क्या करना होता है हमें ब्रैकेट सॉल्प करना होता है और ब्रैकेट के ओडर हमें यहां पर सॉल्प करने होते हैं चलिए सबसे पहले हम इस कोशन में देख लेते हैं कि हमापास ब्रैकेट कहां दिया गया है अगर आप देख पा माइनस 30 प्लस 20 और डिवाइड 5 अब जो next step रहेगा हमापास हो रहेगा डिवाइड का चलिए अब हम यहाँ पे 20 डिवाइड 5 कर लेते हैं जो कि हमापास होता है 4 तो अब हम इसकी जगा लिखेगे 4 तो हमापास क्या equation बन जाती हैं अब हम यहाँ पे क्या करेगे जो next step लेगा 69 माइनस 30 जो कि हमापास होता है 39 चली अब हम देख लेते हैं कि कौन से option में हमापास 39 दिया गया है अगर आप देख बारे होगे तो हमापास जो option D है उसमें हमापास 39 दिया गया है यानि किस question का जो right option होगा वो हमापास होगा option D 39 होगा